नमस्कार दोस्तों, हर्शित दुवेदी एजुकेशन द्वारा बनाया गया और एक वीडियो में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीच सागर, आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे दकाव स्लोटर बैन, दोस्तों ये टोपिक जो है थोड़ी सी पुरानी है, आज भी इसलिए है क्योंकि रिसेंटली कारणाडगा स्टेट गवर्णन ने कैटिल स्लोटर पर बैन लगा दिया है, पूरे स्टेट के अंदर, वैसे स्टेट गवर्णन के पास ऐसे ऑथोरिटी रहता है, इस तरह की लोज अपने स्टेट में इंप्लिमेंट करने के लिए, तो दो इथान क्या कहती है, कैटिल स्लोटर के बारे में, कैटिल कंसरवेशन के बारे में, बीफ एक्सपोर्ट स्टाटिक स्टिक्स, इंडिया का, इंपोर्टन है वो भी देखेंगे, और हमारी हिस्चरी में, अनिमल्स और रिलीजिन के बीच में, जो रिलेशन रखता था, आज क इसके बारे में देखेंगे, और फाइनली एक कंक्लूशन, तो दोस्तों आगे जाने से पहले, लेक्सर पर लाइक का बटन जरूर दबाई आगा, आप जितना लाइक करोगे, उतना यूटूब हमारे वीडियो को रेकमेंड करेंगे, चानल को अब तक सब्सक्रेब नहीं क अभने लेक्सराइन उसके करनाडगा पास्त, तो के अधिवेंशन ओव स्लाटर टी लिससी करणाडगा का Mini G Durie अपा, चानल को जरूर देखेंगे, वीडेःयोरब स्लाटगा को पामें हैं उनका गेवींडन की समें उनका का किया है, तो दोस्तों के करनाडगा का सु आखन काफ है, किसी भी तरह का cattle को मार नहीं सकते, अगर कोई इसको violet करेगा, तो stringent punishment होगा उनकी तरफ तो दोस्तों इसमें लिखा है कि इसके बार में एक कहानी आपको बता देता हूं दोस्तों, दो-तिन साल पहले की बात है जब BJP सबसे बड़ा पार्टी चुन के आया था assembly elections के बाद, पर BJP के पास इतना seats नहीं थे, ताकि ये government बना सके, तो second party था Congress, and third आया था जन्रदादल Secular, जन्रदादल Secular के पास केवल 37 seats थे, Congress और जन्रदादल Secular जो है इखटा हो गया, coalition बना दिया, और Congress ने जन्रदादल Secular को CM Post का ओफर दिया और इसके बात क्या हुआ HD कुमारस्वामी जो हमारे पुराने प्राइम मिनिस्टर थे HD डेवगड़ा, उनका बेटा है उनको कन्नाटगा का चीफ पिंसर बना दिया और सरकार बनाया जन्रदादल Secular and Congress पर बीजेपी चुप नहीं बैठा था बीजेपी अपना काम करता रहा एक डेड़ साल के अंदर ही अंदर गर्मन को गिराया, कुछ MLS कौपनी तरफ खीच कर और अभी के लिए कनाटगा में जो गर्मन्ट है वो B.S. Eduriya का बीजेपी लट गर्मन्ट है तो वैसे इंडिया में देखा जाएगा तो मैक्सिमम बीजेपी लट गर्मन्ट में प्रिवेंशन ओफ स्लोर्टर और प्रिसर्वेशन ओफ कैटल बिल अलड़ी लागू है तो 2020 बिली से रिवेर्स वर्शन ओफ लो बीजेपी वेन इट वास इन पवर इन 2010 देखो दोस्तों 2020 चल रहा है अब बीजेपी लट गर्मन्ट है 2010 में भी बीजेपी लट गर्मन्ट था और B.S. Eduriya पा ही कनारगा का चीप में चल थे तो तब भी ऐसे ही लो था और अभी जो लोया है उस लोग का थोड़ा रिवेस वेशन है थोड़ा और स्टिट कर दिया इट वस प्रसेंडेड इन बीट तू बैन ओल फोर्मस अफ क्याटिल स्लोटर बाई रेकमेंदिंग इंडिंग पनिश्मेंट फर वाइलेटिस देखो अभी के जो 220 का बिल में ओल फोर्मस अफ कैटल स्लोटर किसी भी तरह का किसी भी फोर्म का कैटल को स्लोटर करना मना है तो चॉंग्रेस अट रेवेटे टो लस्ट इंजेन कनाडगा प्रिवेंशन ओव काव स्लोटर और प्रसरवेशन अफ अनिमल स्क 1964 देखो दोस्तों इसकी थोड़ी हिस्टरी देखा जाएगा तो कनाडगा में प्रिवेंशन ओव काव स्लोटर और प्रसरवेशन अफ अनिमल स्क 1964 देखना पड़ेगा देखो दोस्तों 1964 के लोग की हिसाब से कैटल स्लोटर हो सकता था पर सेटन रस्रिक्शन था देखो 1964 लोग की हिसाब से बुलोग पफलो मेल जो भेस है और फीमेल अगर बारा साल से बड़ा है और एक कॉंपीटन अधोरिटी का मतलब है एक वेटनरी सर्जन अगर सर्टिफिक करके देगा कि यह जो कैटल है जिसको मारने वाला है वो बारा साल से ऊपर है और वो आगे ब्रीडिंग नहीं कर सकता नहीं तो यह बीमार है इस तरह अगर सर्टिफिक करके देने से स्लोटर हो सकता था भेस का या बुलोग का देखो दोस्तों पर यह 1964 के लो में भी यह था कि कव गाई है उसको मार नहीं सकता था या काफ इसके जो छोटा है उसको भी मार नहीं सकता था या शी बफलो को बफला का जो फीमेल है clear? अब देखते हैं दोस्तों cattle slaughter in India cattle slaughter especially cow slaughter इसे controversial topic in India because of the cattle's traditional status देखो दोस्तों cattle slaughter especially cow slaughter मतलब गाईों को मारना मीट के लिए यह एक बहुत ही बड़ा controversial topic रहा है इंडिया के अंदर इसकी वजाया हैं दोस्तों सबसे पहले वजा मैं यह बोलूँगा कि इंडिया की population जो यह दोस्तों देखा जाएगा तो 1.4 billion के करीब है और उसमें से 80% लोग जो है है दूथ हम सब पीते हैं तो गाई को मा के समान धेकता है क्योंगि हम गाई का दूद पीते हैं और गाई का पूजा हम करते हैं हमारे पुजानों में इतिहासों में गाई से हम मतलब Hinduism को जो फोड़ो करते है, सारे लोग ऐसे नहीं सोचते है, Majority of Sikhs ऐसे सोचते है, कि हमें गाई को मारना नहीं चाहिए, या गाई का जो मीठ है, उसको खाना नहीं चाहिए. और साथ साथ सिखिसम में, जैनिसम में, भुतिसम में, ये सब religion में भी animal को मार के खाना unacceptable है. At the same time, India में जो Muslim population है, जो इंडिया का population में करीब 25% आ जाते है, वो एक acceptable source of meat माना जाता है, beef को. और भी religion से, सच अ Zoroastrianism, Zoroastrianism का भी ऐसे ही बात है हिंदू जैसा, सारे लोग में ही है, कुछ लोग do not eat beef. ठीक है, Zoroastrianism को जो फोडो करते हैं, उनमें भी ऐसा कुछ सेक्स है, जो beef खाते ही नहीं है, पर maximum लोग खाते हैं. And the animistic and Abrahamic religions, etc. Christianity की बात करो, Christians के लिए तो beef is a staple food की तरह है, वो सब खाते हैं. तो basically देखा जाएगा तो, इंडिया में population में ऐसा diversity है, पर majority of the population जो है, beef खाने से या cattle slaughter से against है. एही जानिये. More specifically बोलेगा तो, cow slaughter has been shunned because of the number of reasons such as being associated with goat Krishna and Hinduism. यह मैं आपको बता दिया. Hindu धरम में, जो सबसे ज्यादा population है इंडिया में, Hindu धरम के लोग, गाई को goat Krishna भगवान के साथ रिलेट करते हैं. यह ही तो सबसे बड़ा प्रोडम है. Cattle being respected as an integral part of rural livelihoods and economic necessity. और cattle को ऐसे respect करते हैं, हमारे परिवार के एक अंग की तरह, हम सोचते हैं, और एक economic necessity माना जाते हैं. ऐसे बहुत सारे परिवार हैं, जो गाई को पाल पोचके बढ़ा करके, उनका दूद पेचके या उनका दूद पीचके पीके अपना काम चलाता है. Cattle slaughter has been also opposed by various Indian religions because of the ethical principle of ahimsa, non-violence, that I believe in the unity of our life. दोस्तों, Hinduism का बात हो किया, यह तो pure spiritual बात हो गी. अगर भुतिसम, जेनिसम जेसे religion की बात किया जाएगा, तो वो लोगे ethical principle मानते हैं, कौन सा? Ahimsa, non-violence. इनके religion में इस तरह की कोई भी animals को मारना और खाना, यह बिल्कुल unacceptable है. तो यह भी एक reason है. Legislation against the cattle slaughter is in place throughout most states of India except Kerala, Goa, West Bengal and states of North East India. इतने states में legislation अभी तक passed नहीं हुआ है. ऐसा कोशिस भी नहीं किया है, इसका वजाया भी है, देखो दोस्तों, केरला, Congress and Communist Party rule करते हैं, सालों से, ऐसा और कोई government अभी तक आया है, गौवा अभी आया है, तो गौवा में भी क्या है? गौवा में जो population है, वो maximum Christian population है. तो वो लोग सब यहीं चाहते है कि beef उनको खाना ही है. वस बंगाल में BJP की गमन आया नहीं है, and states of North East India, आप North East India में भी देखा जाएगा, तो maximum Christian population है. तो वो लोग के लिए भी यह beef खाना ज़रूरी है. और जो वस बंगाल के बात किया जा तो, वस बंगाल में भी Muslim population बहुत ज्यादा है. तो Muslim population के लिए तो एक acceptable source of food है, beef. तो यह सब बजाय से, इंडिया में कुछ टेटों में beef अभी तक banned नहीं है, beef को खाना प्रोब्लम नहीं है. तो बाकी थोड़ा सा आपको आईडे लग गया होगा भी. आप दोस्तों बात करते हैं, meat export policy in India. इंडिया से जो meat export करते हैं, उसका policy कहा है government of India की तरफ से. इस तरह की controversial बाते हैं चलती रहती है, फर इंडिया meat export करता है दोस्तों, beef भी export करता है. वो कैसा है? As per the government of India's meat export policy, the export of beef, meat of cow, oxen and calf is prohibited, and it is not permitted to be exported. वाईसे इंडिया का meat export policy देखा जाएगा, तो meat of cow, oxen and calf prohibited है दोस्तों, पर इन इसका मतलब यह नहीं है कि beef का export बिल्कुल banned है. बाउन in meat, carcass, half carcass of buffalo is also prohibited and is not permitted to be exported. अलिए बाउनलेश meat of buffalo, meat of goat and sheep and birds are permitted for exports. देखो, इंडिया beef export करता है, beef मतलब meat of buffalo, गाई का नहीं, बाउनलेश meat, इंडिया export करता है, इसमें bond नहीं रहता है, bondless रहता है, और इंडिया बहुत carefully, बहुत सारे processing करने के बाद beef export करता है, क्योंकि इंडियन beef का एक image है, एक brand image बढ़ाने के लिए. इंडिया से जो meat export होता है, वो meat का एक speciality है. इंडिया feel that restriction on import to only bondless meat, with a ban on meat with bonds, will add to the brand image of Indian meat. इंडियन meat, इंडियन से जितने भी meat बाहर जाता है दोस्तों, इसके एक brand image बना है, क्योंकि इसमें bond नहीं रहता है. Animal carcasses, carcasses मतलब dead body, are subjected to maturation for at least 24 hours before deboning. देखो, meat लेने के बाद, इंडिया की policy के इसाब से, उसको 24 गंडे रख देते हैं, maturation के लिए, इसके बाद इसका bond निकाल देते हैं. Subsequent heat processing during the bond removal operation is believed to be sufficient to kill the food and mouth disease virus. दोस्तों, cattle के लिए इस सबसे बड़ा problematic virus है, food and mouth disease virus, FMD virus बोलता है. आप लोगे घर में अगर घाई या भैसे आप देख सकते हैं, उसके पायर में FMD, food disease आता है, mouth में भी आता है, एक virus की वज़े से. अब इंडिया जब beef, buffalo meat जब export करते हैं, एक तो मैंने पता दिया, आपको उसका bond निकालते हैं, इसको 24 गंडे रख देते हैं, इसके बद एक heat processing भी करते हैं, जो food and mouth disease virus हैं ये सब को kill कर देते हैं, खतम कर देते हैं. तो Indian meat जब export होते हैं, उसके एक brand image बना हुआ है, अब दोस्तों देखते हैं, एक छोटा सा statistics, देखो, पिछली 10 साल का इंडिया का beef export कितना रहा है, दोसार 9 दस की बात किया जाया है, तो 490,000 metric tons है, और 24-15 तक वो कैसे up हो गया, देखो, 1475,000 metric tons है, दोस्तों, ठीक है, metric tons, इ पर एक स्टेडी है, 1348 तक, फिर देखो, लास्ट यर में भी, 18-19 में भी, थोड़ा सा decline हुआ है, फिर भी sufficient है, तो मतलब, इंडिया जैसे देश में, जहां beef खाना इतनी controversial है, और beef को लेकि इतना कुछ हला मचाता है, और इंडिया का export देखो, इंडिया की जो स्टाटिस्ट देखो, इंडिया कितना beef export करता है, ठीक है, लास्ट यर में भी इंडिया 1,002,29,000 metric tons beef export किया है, ठीक है दोस्तों, अब देखते है दोस्तों, laws governing the cattle slaughter in India, यह ज्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, देखो, laws governing cattle slaughter in India vary greatly from state to state, यह state to state different है दोस्तों, state के पास एक authority है, वो क्या है, मैं आपको बता देता हूं, important है ध्यान दीजेगा, the preservation, protection and improvement of stock and prevention of animal diseases, veterinary training and practice, as I close है, entry 15 of the state list of 7th schedule of the constitution, इसका मतलब यह है, state legislators have exclusive powers to legislate the prevention of slaughter and preservation of cattle, तो basically आपको यह पता चल गया, कि state के पास powers है, यह सब चीज को handle करने के लिए, तो वो कहां लिखा हुआ है, entry 15 of the state list of 7th schedule of the constitution, ठीक है, तो laws जो है, वो state to state different है, यह बोल रहा है, कुछ states band कर देते हैं, जैसे कनाड़गा भी किया, और केरला, वेस्वंगल जैसे states में अभी भी यह चल रहा है, तो यह इसकी वज़ाई है, some states allow the slaughter of cattle with restrictions, like a fit for slaughter certificate, यह मैंने आपको बता दिया, जब कनाड़गा क की history की बात कर दा था, मैं, दोस्तों, कुछ states में restrictions है, पूरी तरह बैंड नी है, जैसे कनाड़गा में क्या किया 100% बैं रगा दिया, कुछ state में ऐसा है, fit for slaughter certificate, अगर है, तो आप slaughter कर सकते हो, जैसे 12 सल के उपर होना चाहिए, और यह breeding के लिए capacity नहीं होना चाहिए, इस तरह की restrictions लगा देते है, अधर completely banned cattle slaughter while there is no restriction in a few states, ठीक है, कुछ states completely banned लगा रखा है, cattle slaughter का, और कुछ में few restrictions है, और कुछ में बिलकुल restrictions नहीं है, जैसे केरला है, वेस बंगा जैसे देश में, राइट, अब दोस्तों, सबसे important चीज आता है, what our constitution says, हमारे समिथान में क्या लिखा है, Article 48 of the Constitution of India is one of the directive principles which directs the state to make efforts for banning the beef consumption, लेको दोस्तों, Constitution में एक ही जगा में लिखा हुआ है, ये beef consumption के बारे में या cow slaughter के बारे में इसको prohibit करना चाहिए, ये हमारे समिथान में Article 48 में लिखा हुआ है, पर problem क्या है दोस्तों, Article 48 जो है, Directive Principles of State Policy में आता है, हमारे समिथान में Article 36 स लेके Article 51 तक देखा जाएगा तो वो सब Directive Principles of State Policy है, और Directive Principles of State Policy का सबसे बड़ा खासियत के है दोस्तों, इसा लिखा हुआ है, Constitution में, मतलब, Directive Principles of State Policy इसलिए है, कि एक Welfare State बनाने के लिए, बेसिकली एक moral responsibility है, कि आपको यह सब करना चीए अच्छी governance के लिए, आप करो या ना करो, यह आपके ऊपर है, एक moral responsibility की तरह है, मतलब जनता के ऊपर है, यह लोग अच्छे चीज़ें कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं तो इसी के लिए DPS भी बना हुआ है, तो यह article 48 जहां यह cow slaughter, beef consumption, यह सब के बारे में लिखा है, यह directive principles of state policy में आता है, इसलिए this is not enforceable in any court, आप देखो दोस्तों, article 48 में जो beef consumption है, यह cow slaughter, इसकी जो smugly है, इसकी trading with neighboring borders, यह सब के बारे में बहुत सारे points लिखा है, में इदर लिखा All the states, मतला government of India के निचे जितने भी states है, they shall take measures for preserving improving the breed, जितने भी breed a cattle का, इसका improvement के लिए कुछ में ले लेना चाहिए, कोई जबरदस्ती नहीं, आप लोग लेलो अच्छा है, यह बोल रहा है, the state administration shall make necessary arrangements in organizing agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines, animal husbandry को बढ़ाने की बात हो रही है, आप देखो, state shall endeavor to prohibit sla and slaughtering and smuggling of cattle, cows and other milch and road cattle, state slaughtering and smuggling of cattle को prevent करने के लिए measures adopt करना चाहिए, state shall take necessity actions to ban trade of cattle in livestock market and purpose of slaughter, state government shall be primarily responsible for prevention, detection, registration and investigation of crime, intenting cow slaughter, तो basically, constitution में यह लिखा है कि government, state government जो है, maximum efforts adopt कर देना चाहिए, cow slaughter को prevent करने के लिए, cow slaughter को ban करने के लिए, animal husbandry को improve करने के लिए, ठीक है, अगर कुछ crime हो रहा है, cow slaughter जैसे इनके against action लेने के लिए, ठीक है, state shall prohibit slaughtering of pregnant animal and or has an offspring less than 3 months old, ठीक है, अगर कोई जानवर pregnant है, उसको मारना नहीं चीए, अगर उसका कोई बैच्चा है, जो तीन महीने से नीचे है, तो मारना नहीं चीए, for the animal which is under the age of 3 months old, has not been certified by a veterinarian, that it is a fit condition to be used commercially, shall not be started in a license, तो दोस्तों देहो समझीऊ, यह सब बात लिखा हुआ है, पर प्रोब्लम क्या है, कि यह DPSP में है, कोई मजब लोग कोट कर सकता है, यह DPSP में है, हमारे पास अधिहार है, आर्टिकल 48 का इस्तमाल करके, हम यह लोग हमारे स्टेट के अंदर लागू कर सकता है, अगर नहीं भी करेगा तो इतना बड़ा प्रोब्लम नहीं है, पर करना है तो कर सकता है, क्योंग यह DPSP में clear लिखा है, समझ गए, अब दोस्तों देखते है, Beef Export Statistics in India, 2016 में US Department of Agriculture Review ने एक रिपोर्ट लिखा दा, और उसमें यह बताया गया, कि India वर्ल्ड का सबसे लाजस्ट बीफ एक्सपोर्टर है, दुनिया भर में जितने भी बीफ ट्रेड हो रहा है, उसमें 20% जो है, इंडिया की तरफ से है, At the same time, United Nations Food and Agriculture Organization भी और European Union ने भी यह कहा, इंडिया का जो बीफ कंसेप्शन है, वो पर क्या प्टा देखा जाएगा, तो दुनिया में सबसे कम है, इसकी वजाएं किया है दोस्तों, मैंने आपको पहले बताया था, कि इंडिया की पोपलेशन में 80% हिंदू है, और हिंदू मे बहुत कुछ आजाता है, ठीक है, शीप, गोट, तो इसमें बीफ टेड में देखा जाएगा, तो मैजोरिटी जो है बफलो मीट है, भास का मीट है, इंडिया प्रोलूस्ट त्री पोट्ट्री मिलियन मेटरी टरंग्स ओव बीफ in 2012, और फिच 1.963 मिलियन मेटरी टरंग्स वैसे बीफ प्रोलूस्ट देखा जाएगा तो, तो सर बारा की बात हो रहे है, अभी का लेटिस मुझे मिला नी, इंडिया के रांग जो है, फिफ्त है बीफ प्रोलूस्ट में, ठीक है, इंडिया गर्वर्मन्ट रिकुर्स मैंडेटरी, माइक्रोबियलोजिकल और अदर इंडिया जो बीफ एक्सपोर्ट करते हैं, इसमें एक इंडियन ब्रांट बनता है, मतलब बोल निकाल देते हैं, उसमें बहुत सारे प्रोसेसिंग करते हैं, हीट प्रोसेसिंग करते हैं, ताकि फूट और जो मर जाता है, तो इंडिया जो बीफ एक्सपोर्ट करते हैं तो पढ़ा होगा वन तोसन फाइंडर बीची से लेके 680 तक इफ एम करेक्ट आरिन कल्चर चल रहा था तो उस टेम पे अनिमल साक्रिफेशस होता था तो इसके बात इनके जो कल्चर के जो अनिमल साक्रिफेशस होते इसके एगेंस्ट बुथिसम और जेनिसम में बोथ सारे प्र प्रिंसिपल्स लिखा जो एनिमल साक्रिफेशस है अंड वाइलंस अगेंस्ट वीविमबिंग्स जो पी जीवित रहे उनके एगेंस्ट उनको मारना उनके वाइलंस करना यह पाफ है यह भुतिसम और जेनिसम ने पढ़ाया आपको पताए होगा जेनिसम में कुछ सेक्टे इसा है अग्रिकल्चर भी करते नहीं क्योंकि उसमें कीडों को मारना पड़ता है अपने पढ़ा होगा कहीं अब देखो दोस्तों चंडोगया उबनिश्यत में क्या लिखा है एथिकल वाली ओफ आहिमसा और नौन वाइलेंस तो बैसिकली इंडियन कल्चर में यह काउ इंडियन बीसी ओल थ्री मेजर इंडियन रिलीजिंस भुथिसम हिंदुिसम जैनिसम वेर चांपिनिग नौन वाइलेंस अन एथिकल वाल्यू और इंपक्टेट वाल्यू यह जो जानवरों को नहीं मारना या जानवरों के साथ कोई भी आनेमेल के साथ कोई भी लीविंग बीइंग्स के साथ वाइलेंस नहीं करना हिंदुिसम बुजिसम जैनिसम एक एथिकल वाल्यू समझते थे यह लोग एभी समझते थे यह अपना री बर्त में इंपैट करेगा क्यों हिंदू रिलीजियन अग देखा जाएगा तो री इंकार्नेशन में बिलीव करते हैं तो एक एथिकल वाल्यू जैसा था कैसे भी हो एक अच्छी चीज थी क्योंकि दूसरे लीविंग्स को मारना बिल्कुल वो लोग फोलो नहीं करते थे अगर आप खाने के लिए भी किसी को मार रहे हो यह भी एक फॉर्म ऑफ वाइलेंस है तो इसता है 200C मतलब पूराने हिस्टरी अगर देखो के तो तभी अनिमल स्लोटर के अगें सेंटिमेंट चल रहा था राफ फिच ए जंडलमन मेंचंट अफ लंडन और अफ एलिए इंडिया रोटे लेटर होम इं 1580 राफ फिच करके एक मर्चंट था 1580 में अपने घर में लेटर लिखा है उसमें यह लिखा है मतलब इंडियन के लिए कव एक बहुत इंपोर्टन आनिमल है वो लोग उसकी दूद पीता है कोई भी मांस नहीं खाता है वो दूद पीते हैं चावल खाते हैं कोई नॉन वेजिटेरियन फूट नहीं खाते हैं काव खास्मी ने सिंपल एने वल्त इन इंडिया सेंटियन टाइम्स ठीक है काव जो है वल्त का थान का एक सिंपल है इंडिया में तो यह 15th century हो यह 17th century की बात है ठीक में तो दोस्तों यह सबसे आपको क्या समझ में आ रहा है तो हिंडूशम में चाव के साथ जो सेंटिमेंट से चाहे वो पुरान से रिलीट करोंगे या इस्टरी से रिलीट करोंगे तो आपको तो यह समझ में आ रहा होगा कि इंडियन कल्चर में बहुत पहले से ही जानवरों के साथ एस्पेशली काउ के साथ एक सेंटिमेंट्स था यह सब की एक कंटिनुएशन है यह कंटिनुएशन प्रोसस है अभी भी जो दिख रहा है ना को हिंदूईसम जो बीफ नहीं खाते है या फिर दूसरों के साथ जो वाजन्स करते है अगर वो लोग गाई को मार रहे हो इस तरह की जो प्रोब्लम चले इसकी जो रूट में बता रहा हो यह बहुत पुराना है अब दोस्तों मैं आपको बता दिया कि इंडिया में जो काउ स्लोटर के बार में थोड़ा बहुत इ स्री लंका के गशनतर आझ कैना चले और रहे हैं तरह पर बहुत थाड़ सपस के कोई सह्क के बार मार बहुत और रहे हैं इसा न श्री लंका पूल लींचर पंटेंग है अट आफ़ सेचंळ नियोंग के वाजाय है स्री लंका बुद्धिस मजोरिटी कंट्री दोस्तों 70% अफ ते कंट्री इस पोप्रेशन बुद्धिस्ट है तो बिल्कुल वह बीफ नी खाया क्यों मैंने आपको बताया था कि अनमेल सेक्रिफेस्स अगेंस्ट था वह तो टो अनम बीफ कंस्प्शन से तो बिल् आते हैं इसलिए लोग क्या बोला कि इंपोर्ट कर सकते हो अपर स्री लंका के अंदर यह नहीं हो सकता कव कव मार नहीं सकते हैं दोसर बारा की सेंसस की बात किया जाए स्री लंका का तो 20 मिलियन पोप्लेशन में स्री लंका में 70% बुद्धिस्टेट 12.5% हिंदू से 9.66% म आपको बता दिया अब दोस्तों फाइनली पहुंचते हैं एक कंक्लूशन के ऊपर हमने वीडियो शुरू किया था करनाड़का स्टेट गर्मन का बैंक के ऊपर जो कैटिल स्लॉटर के ऊपर लगाया था अब उसी में कंग्लूट कर देते हैं अबरी सीटिशन अंडर आर्टिकल 19.1 जी हाज राइट तो चूस एवरी एंप्लोईमेंट और टेक अप अप अनी ट्रेड और कोडिंग इंडिन कोंस्तिटूशन के आर्टिकल 19.1 जी के हिसाब से नागरिक जो है कोई भी एंप्लोईमेंट चूस कर सकता है कोई भी इसको हर्ट नहीं कर रहा है यह डिसिशन जो है अगर कनाडगा की बात किया जाया है तो मैजर्टी ऑफ तो पॉपलेशन हिंदूस है और लोग अगर यह चार है तो गर्मन के पस ऐसा अप्शन नहीं है उनको भी अपीस करने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा क्यों avored if indeed the purpose of rules was to prevent cruelty to animals अगर आपकी purpose जो है इस तरह की जो cow slaughter है cattle slaughter को impose करने का अगर आपकी purpose prevention of cruelty to animals है तो यह limited क्यों है cattle के लिए Lot bakari मुर्गा, मुर्गी यह सब के उपर भी बैन लगाया जाए यह भी तो living beings है यह भी सोचने वाली बात है दोस्तों तो यही था cattle slaughter ban के उपर एक छोटा सा वीडियो I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा आप लोग की valuable suggestions and comments जो है आप मुझे comment box के तुरू बताईएगा इस lecture की PDF as usual आपको ट्रिल्ग्राम चानल में अवेलबिल करा दूँगा अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो जरू like and share कीजिएगा Thank you for watching, bye bye, have a nice day